और कहते हैं ना कि कुछ लोग दुनिया से चले जाने के बाद भी लोगों के दिलों में बस जाते हैं, हमेशा के लिए जिंदा रहते हैं। कुछ ऐसी ही शख्सियत थी Wajid Khan की। Bollwood की फेमस Music director साजिद और वाजिद की जोड़ी पिछले साल हमेशा के लिए टूट गई थी। बता दें कि Wajid Khan ने लंबी बीमारी के बाद पिछले साल 31 मई को दुनिया को अलविदा कह दिया था। तो वहीं अब 7 अक्टूबर को उनकी बर्थ एनिवर्सरी के दिन Salman Khan ने साजिद खान के साथ उन्हें याद करते हुए एक छोटा सा सेलिब्रेशन किया, जिसमें सलमान की गर्लफ्रेंड यूलिया वेंतूर भी नजर आई। एक वीडियो वाजिद के भाई साजिद खान ने सोशल मीडिया पर शेयर किया है, जिसमें सलमान वाजिद के लिए बर्थडे सॉन्ग गाते हुए भी नजर आ रहे हैं और फिर साजिद के साथ मिलकर वो केक काटते हैं। वीडियो में सलमान की गर्लफ्रेंड यूलिया वेंतूर भी दिखाई दे रही हैं। बताते चलें कि वीडियो को शेयर करते हुए साजिद ने कैप्शन में लिखा, हैप्पी बर्थडे वाजिद, महान म्यूजिशियन, माइंड ब्लोइंग इंसान और डियरेस्ट भाई, हम तुम्हें याद करते हैं। और अब बात करें सोनी टीवी पे आने वाले केबीसी 13 के बारे में, तो सोनी टीवी पर आने वाला शो केबीसी 13 फैंस के फेवरेट शोज में शुमार है। इसकी एक वजह यह भी है कि इसे Bollwood के महान नायक अमिताभ बच्चन होस्ट करते हैं। हर हफ्ते की तरह इस हफ्ते भी अमिताभ बच्चन से मिलने उनके सामने हॉट सीट पर रितेश देशमुख और जेनेलिया डिसूजा पहुंचे हैं। शो में आकर रितेश और जेनेलिया ने अमिताभ बच्चन के साथ ढेर सारी मस्ती की है और कैंसर पीड़ितों के लिए 25 लाख रुपए की रकम जीती। बताते चलें कि 25 लाख रुपए के लिए रितेश जेनेलिया से जो सवाल पूछा गया था वो ये सबसे ज्यादा फॉलो किए जाने वाले इंस्टाग्राम अकाउंट किसका है। इस सवाल के जवाब के लिए चार ऑप्शन भी दिए गए, जो कि ये थे। पहला ऑप्शन था नासा, दूसरा था क्रिस्टियानो रोनाल्डो, तीसरा था एरियाना ग्रांडे और चौथा था इंस्टाग्राम। पर ये क्यूट कपल क्रिस्टियानो और अरियाना के नाम के बीच फंस गए और दो लाइफलाइन गंवा बैठे। पर आखिरकार एक्सपर्ट की मदद से इस सवाल का सही जवाब दे पाए और जीत गए। तो वहीं शो में जेनेलिया ने अमिताभ बच्चन के साथ अपनी पहली एड शूट को भी याद किया। तभी बीच में कहते हुए ये भी नजर आए कि उसमें अगर वो क्लोजअप नहीं होता तो जेनेलिया वो फिल्म नहीं करती जिसमें रितेश भी थे, और फिर दोनों ने उनकी शादी भी नहीं होती। इसलिए वहीं रितेश ने जेनेलिया के साथ अपनी शादी का पूरा क्रेडिट अमिताभ बच्चन को दे डाला। शो में रितेश ने जेनेलिया के साथ एक रोमांटिक गाना भी गाया। अमिताभ को दोनों के बीच की केमिस्ट्री काफी पसंद आई।
और Bollwood के फेमस कोरियोग्राफर और dance reality show dance plus में जज के तौर पर नजर आ रहे पुनीत पाठक इन दिनों सोशल मीडिया पर चर्चा का विषय बने हुए हैं। बता दें कि हाल ही में पुनीत की पत्नी ने उनका एक बेहद ही प्राइवेट वीडियो सोशल मीडिया पर शेयर कर दिया है, जिसे देखकर उनके फैंस काफी हैरान हो गए। बता दें कि पुनीत की पत्नी निधि मुनु सिंह ने यह वीडियो अपने इंस्टाग्राम हैंडल पर शेयर किया है, जिसमें दोनों रोमांस करते हुए नजर आ रहे हैं। वीडियो में पुनीत फर्श पर बैठे हुए अपनी पत्नी के पल्लू को खींच रहे हैं। दोनों का ये वीडियो सोशल मीडिया पर काफी सुर्खियां बटोर रहा है और इसे शेयर करते हुए निधि ने लिखा, hashtag Punit Pathak, hashtag love, hashtag always.